असलाम अलेकुम एवरिवान दिस इस अन्जूम वेलकम बैक टो माइ चानल फुट एंड ब्लोग विद अन्जूम आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी और सिंपल डेजर्ट जो कि बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है यह बहुत ही कम इंग्रिडेंट्स में बनने वाला डेजर्ट है आप एक बार इस को ज़रूर ट्राइ कीजिएगा चलिए रेसिपी देखने से पहले अगर आप मेरे चानल में नहीं है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले चलिए मज़ेदार रेसिपी देख लेते हैं सबसे पहले मैं पर एक आदा लीटर दूद ली हूँ इसको अच्छे से गरम होने के लिए रख दूँगी और इसमें से थोड़ा दूद निकाल ली हूँ मैं इसको बाद में यूश करूंगी मैं निकाले हुए दूद में दो टेबल स्पून कॉन फ्लॉर एड़ करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमारा दूद थोड़ा सा गरम हो चुका है अब इसमें शामिल करेंगे दो एंड़ अफ टेबल स्पून चीनी आप आपकी हैसाब से डालेगा कम्या जादा चल दालना विल्कुल आप्शनल है आप चाहे तो डाल सकते हैं अश्किप भी कर सकते हैं अब डालेंगे दूद और कॉन फ्लॉर को मिक्ष्टर इसको अच्छे से मिक्स करके डालिएगा क्यूंकि नीचे से टल होके रहता है इसलिए थोड़ा थोड़ा दाल कर इसको अच्छे पविख मोटन करेंगे अब यहां पर 1 सौस पन में मैं ले रही हूं एक कप पानी और साथ दालोंगे आदा कप चीनी हुआ अब चीनी को अच्छे से पिकलनें तक पकाएंगे देखिए चीनी अच्छी से पिगलने लगी है अब इस समय में डालेंगे थोड़ा सा एलो फूट कलर यह बिलकुल आप्शनल है आप चाहिए तो डाल सकते हैं इसकिप भी कर सकते हैं मैं सिर्फ कलर के लिए इसतेमाल कर रहे हूँ अब हमारे चीनी अच्छी से पिकल चुकी है और चाहिए बिलकुल भी आदि हो चुकी है ये चम्मत से आपको ऐसा करके दिखा रही हूँ देखिए कोटिंग कंसिस्टेंस वर लाव मिश्टर बन के तैयर हो चुका है अगर ऐसा लाइन दालूं तो लाइन नहीं मिल रहा है यह परफेट टेक्श्टर बना हुआ है अब इसका फ्लेम बन करके चलिए फ्लेटिंग कर लेते हैं यहाँ पर एक चांच का बॉल ली हूँ आप चाय तो कोई भी बॉल दे सकते हैं यहाँ पर एक लेयर का रस्ट सेट कर रही हूँ मैं जो चाय में खाते हैं वही रस्ट कही है आप चाय तो इसकी बदर में बिस्केट भी उसकर सकते हैं कि जहांपे भी गया पगए ना रहां पर रस्त दोड़ दोड़के वहां पर बीच फिल कर लेंगे चलिए हमारा वन लैर सेट हो चुका है अब इसके ओपर शुग कर सिरप डालेंगे जिसे हमें बनाय हुआ था चलिए अच्छे से डाल देंगे इसके ओपर अब इसके उपर डाल देंगे गरम गरम जो बनी हुई रबडी इसको गरम ही डालना है थंडा करके नहीं डालना है चलिए सेकेंड लेयर की प्रिपरेशन कर लेंगे यहाँ पर सेकेंड लेयर भी अच्छे से सेट कर रही हूं मैं जहाँ पे भी गापस है वहाँ पे भी अच्छे से फिल कर रही हूं अब फिर से इसको पर शुगा सिरप अच्छे से डाल देंगे सारी तरफ और बची भी रबडी को इसके उपर डाल देंगे अच्छे से देखिए इस तरह से सारी तरफ रबड़ी दाल देना है हमें देखिए इस तरह करके सारी रबड़ी दाल दी मैंने कितना मस लग रहा है ना इक्वल आपे ग्लास जार भी अच्छे से फिल हो चुका है जहां पे भी gaps है ना थोड़ा थोड़ा दाल के अच्छे से set कीजिएगा और यहां पे मैं फिस्ते से अच्छे से decoration करने जा रही हूँ आप जाए तो dry fruits कोई भी डाल सकते हैं आपके मर्जी के या आप dry fruits दालने का skip भी कर सकते हैं कोई problem नहीं अब सारे तरफ dry fruits को अच्छे से डाल देंगे अब हमारा decoration and serving process अच्छे से set हो चुका है चलिए इसको यह क्या दो खंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छे से set हो जाए अब यहां दो खंटे हो चुके हैं देखिए हमारा desert कितना अच्छी तरिखे से set हो चुका है कितना मलायदार रबड़ीदार desert बन के तयार हो चुका है जिसे खाने से आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा चलिए इसको अच्छे से cut करके serve कर लेते हैं देखिए इसे cut करने से पता चलता है कि यह कितना smooth बन के तयार हुआ है वाव देखिए इसका texture कितना मस लग रहा है ना चलिए एक plate में निकाल लेंगे इसको देखिए हमारा desert कितना मस तैनेमी लग रहा है ना देखते ही खाने को दिल कह रहा है ना उतना मज़े का बना हुआ है इस recipe को इफतारी में जरूर शामिल करेगा इसको खा के आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा चलिए इसको cut करके दिखाती हूँ आपको देखिए कितना easily cut हो रहा है ना यह आप देख सकते हैं इसका texture भी कितना मज़े का बना हुआ है और यह आप एक बार खाएंगे तो आप खाते ही रह जाएंगे उतना मज़े का बनता है अगर आपको मेरे recipe पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले चलिए निक्स वीडियो में मिलते हैं निक्स recipe के साथ जब तक के लिए बाई अला आफेस टेक केर थैंक यू और मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया